हेलो फ्रेंड, स्वागत है आपका अपने चैनल ask class में। आज की इस वीडियो में गणित के दूसरे पार्ट बहुपद के सभी महत्वपूर्ण Objective प्रश्न हम आपको बताएंगे और आपको 100% समझ में भी आएगा, ये हमारा गारंटी है। तो एक भी प्रश्न आप लोग स्किप मत कीजिएगा, वीडियो को प्लीज़ आप लोग शुरू से लेके अंत तक देखिएगा। और हमारे वेबसाइट पे ऑनलाइन टेस्ट चल रहा है, तो अभी तक आप टेस्ट नहीं दिए हैं तो जाके टेस्ट दे लीजिएगा। अगर आपको ऑनलाइन टेस्ट देना नहीं आता है तो वीडियो के लास्ट में हम आपको बताएंगे कि आप लोग ऑनलाइन टेस्ट कैसे दे सकते हैं। तो आइए शुरू करते हैं पहले नंबर प्रश्न से। तो पहला नंबर प्रश्न है कि एक घात वाले बहुपद को क्या कहते हैं। काफ़ी महत्वपूर्ण प्रश्न है ये आपके बोर्ड परीक्षा के लिए। यहाँ पे आपको बताना है कि एक घात वाले बहुपद को क्या कहते हैं, तो रैखिक बहुपद कहते हैं। यहाँ पे ए वाला ऑप्शन बिल्कुल ही सही हो जाएगा। यहाँ पे देखिए एक बहुपद दिया हुआ है जिसमें x क्या है, चर है, और इसमें चर का महत्तम घात क्या है, तो यहाँ पे देखिए कुछ भी नहीं है, जहाँ पे कुछ भी नहीं होता है वहाँ पे एक होता है। तो इसमें चर का महत्तम घात कितना है, एक है। तो जिस भी बहुपद में चर का महत्तम घात एक होता है उसे रैखिक बहुपद कहते हैं, या एक घात वाले बहुपद को क्या कहते हैं, रैखिक बहुपद कहते हैं। दो घात वाले बहुपद को द्विघात बहुपद कहते हैं और तीन घात वाले बहुपद को त्रिघात बहुपद कहते हैं। तो ये भी साथ में आपको याद रखना है। आइए देखते हैं अगला प्रश्न, दो नंबर। दो नंबर प्रश्न है कि दो घात वाले बहुपद को क्या कहते हैं। यहाँ पे आपको बताना है कि दो घात वाले बहुपद को क्या कहते हैं, तो द्विघात बहुपद कहते हैं। यहाँ पे बी वाला ऑप्शन बिल्कुल ही सही हो जाएगा। इस बहुपद में देखिए चर का महत्तम घात यानी चर का सबसे अधिकतम घात कितना है, दो है, तो ये द्विघात बहुपद होगा। इसमें भी चर का महत्तम घात कितना है, दो है, यानी सबसे अधिक घात कितना है, दो है, तो ये भी द्विघात बहुपद होगा। आइए देखते हैं अगला प्रश्न, तीन नंबर। तीन नंबर प्रश्न है कि तीन घात वाले बहुपद को क्या कहते हैं। यहाँ पे आपको बताना है कि तीन घात वाले बहुपद को क्या कहते हैं, तो तीन घात वाले बहुपद को त्रिघात बहुपद कहते हैं। यहाँ पे सी वाला ऑप्शन बिल्कुल ही सही हो जाएगा। और इस बहुपद में चर का महत्तम घात कितना है, तो इस बहुपद में चर का सबसे अधिकतम घात कितना है, तीन है, तो ये त्रिघात बहुपद होगा। और इस बहुपद में भी चर का महत्तम घात यानी चर का सबसे अधिकतम घात कितना है, यहाँ पे तीन है, तो ये भी त्रिघात बहुपद होगा। और रैखिक बहुपद का शून्यक कितना होता है, ये बार बार पूछा जाता है कि रैखिक बहुपद का शून्यक कितना होता है, एक होता है, इसे आपको याद रखना है। और द्विघात बहुपद का शून्यक कितना होता है, दो होता है, इसे भी आपको याद रखना है। और त्रिघात बहुपद का शून्यक कितना होता है, तीन होता है, तो इसे भी साथ में आपको याद रखना है। आइए देखते हैं अगला प्रश्न, चार नंबर।
चार नंबर प्रश्न है कि द्विघात बहुपद का व्यापक रूप क्या होता है। काफ़ी महत्वपूर्ण प्रश्न है ये आपके बोर्ड परीक्षा के लिए। यहाँ पे आपको बताना है कि द्विघात बहुपद का व्यापक रूप क्या होता है, तो a x square plus b x plus c होता है। यहाँ पे ए वाला ऑप्शन बिल्कुल ही सही हो जाएगा और जो एक्स स्क्वायर में गुणा करता है उसे ए कहते हैं और जो केवल x में गुणा करता है उसे b कहते हैं और जिसमें x नहीं रहता है उसे c कहते हैं। यहाँ पे हम आपको एग्जाम्पल से समझाते हैं, बहुत ही अच्छी तरीके से समझ में आएगा। यहाँ पे देखिए चार एक्स स्क्वायर माइनस तीन एक्स प्लस यहाँ पे दो। अब यहाँ पे आपसे बोलेगा कि ए का मान निकालिए, बी का मान निकालिए, सी का मान निकालिए, तो ए बी और सी का मान कैसे निकलेगा। तो यहाँ पे देखिए जो एक्स स्क्वायर में गुणा करता है उसे ए कहते हैं, तो एक्स स्क्वायर में क्या गुणा कर रहा है, चार गुणा कर रहा है, तो ए का मान यहाँ पे चार है। अब बी का मान कैसे निकलेगा, तो जो केवल एक्स में गुणा करता है उसे बी कहते हैं। तो यहाँ पे देखिए एक्स में क्या गुणा कर रहा है, तो माइनस तीन गुणा कर रहा है, तो बी का मान यहाँ पे माइनस तीन है। और सी का मान कैसे निकलता है, तो जिसमें एक्स नहीं रहता है उसे सी कहते हैं। तो यहाँ पे एक्स नहीं है तो यहाँ पे सी का मान कितना है, दो है। तो ऐसे करके आप ए बी सी का मान निकाल सकते हैं। और अभी तक आप हमारे व्हाट्सएप ग्रुप में नहीं जुड़े हैं तो ये हमारा व्हाट्सएप नंबर है सतासी नवासी तीस तिहत्तर जीरो चार। इस पे आपको बोलना है कि सर हमें ग्रुप में जोड़ दीजिए, तो हम आपको ग्रुप में जोड़ देंगे। तो आइए देखते हैं अगला प्रश्न पाँच नंबर। पाँच नंबर प्रश्न है कि त्रिघात बहुपद का व्यापक रूप क्या होता है। ये भी काफ़ी महत्वपूर्ण प्रश्न है ये आपके बोर्ड परीक्षा के लिए। यहाँ पे आपको त्रिघात बहुपद का व्यापक रूप बताना है, तो त्रिघात बहुपद का व्यापक रूप a x cube plus b x square plus c x plus d होता है, इसे आपको याद रखना है। यहाँ पे बी वाला ऑप्शन बिल्कुल ही सही हो जाएगा। आइए देखते हैं अगला प्रश्न छः नंबर। छः नंबर प्रश्न है कि बहुपद एक्स स्क्वायर प्लस दो एक्स प्लस एक के शून्यकों का योग ज्ञात करें। काफ़ी महत्वपूर्ण प्रश्न है और ये प्रश्न बोर्ड परीक्षा में प्रत्येक साल पूछा जाता है, इसे आप लोग ध्यान से समझिएगा। अगर आप लोग ध्यान से समझिएगा तो आपको हंड्रेड परसेंट समझ में आएगा, ये हमारा गारंटी है। यहाँ पे देखिए एक बहुपद दिया हुआ है और आपसे यहाँ पे शून्यकों का योग निकालने के लिए बोल रहा है प्रश्न, तो शून्यकों का योग कैसे निकलता है, तो इसके लिए एक फॉर्मूला होता है अल्फा प्लस बीटा बराबर माइनस बी बटा ए होता है। यहाँ पे देखिए अल्फा प्लस बीटा क्या होता है, तो ये शून्यकों का योग होता है और शून्यकों का योग का फॉर्मूला क्या होता है, तो माइनस बी बटा ए होता है। तो बस यहाँ पे आपको बी का मान रख देना है और यहाँ पे आपको ए का मान रख देना है। तो यहाँ पे देखिए जो एक्स स्क्वायर में गुणा करता है वो ए होता है और जो केवल x में गुणा करता है वो b होता है और जिसमें x नहीं रहता है वो c होता है। तो यहाँ पे देखिए एक्स स्क्वायर में क्या गुणा कर रहा है, कुछ भी नहीं कर रहा है, जहाँ पे कुछ भी नहीं करता है वहाँ पे एक होता है, तो ए का मान एक निकल गया। और b का मान कितना है, तो x में क्या गुणा कर रहा है, दो गुणा कर रहा है, तो b का मान यहाँ पे दो है और c का मान यहाँ पे एक है। बस यहाँ पे आपको रख देना है अल्फा प्लस बीटा बराबर माइनस है तो माइनस, बी का मान कितना है दो है तो यहाँ पे लिख देंगे दो, और ए का मान कितना है एक है तो यहाँ पे लिख देंगे एक। अब यहाँ पे देखिए अल्फा प्लस बीटा बराबर माइनस दो बट्टा एक का अर्थ हुआ माइनस दो, यानी अल्फा प्लस बीटा हमारा कितना निकल गया माइनस दो निकल गया। और अल्फा प्लस बीटा को क्या कहते हैं, शून्यकों का योग कहते हैं, तो शून्यकों का योग माइनस दो निकल गया। तो यहाँ पे ए वाला ऑप्शन बिल्कुल ही सही हो जाएगा। आइए देखते हैं अगला प्रश्न सात नंबर। सात नंबर प्रश्न है कि बहुपद चार एक्स स्क्वायर प्लस तीन एक्स प्लस दो के शून्यकों का योग ज्ञात करें। यहाँ भी आपको शून्यकों का योग निकालना है, तो शून्यकों का योग का फॉर्मूला क्या होता है, अल्फा प्लस बीटा बराबर माइनस बी बटा ए होता है। तो बस यहाँ पे आपको बी का मान रखना है, यहाँ पे ए का मान रखना है। तो जो एक्स स्क्वायर में गुणा करता है वो ए होता है, और जो केवल एक्स में गुणा करता है वो बी होता है, और जिसमें एक्स नहीं रहता है वो सी होता है। तो यहाँ पे ए का मान कितना है, यहाँ पे देख सकते हैं चार है, और बी का मान कितना है तीन है, और सी का मान दो है। बस यहाँ पे आपको रख देना है अल्फा प्लस बीटा बराबर माइनस है तो माइनस, और बी का मान कितना है तीन है तो यहाँ पे लिख देंगे तीन, और ए का मान कितना है चार है तो यहाँ पे लिख देंगे चार। तो यहाँ पे देखिए अल्फा प्लस बीटा कितना निकल गया माइनस तीन बटा चार निकल गया, और अल्फा प्लस बीटा क्या होता है शून्यकों का योग होता है, और शून्यकों का योग कितना निकल गया माइनस तीन बटा चार निकल गया। तो यहाँ पे सी वाला ऑप्शन बिल्कुल ही सही हो जाएगा। आइए देखते हैं अगला प्रश्न आठ नंबर। आठ नंबर प्रश्न है कि बहुपद दस एक्स स्क्वायर प्लस एक्स प्लस तीन के शून्यकों का गुणनफल ज्ञात करें। ये भी काफी महत्वपूर्ण प्रश्न है। यहाँ पे आपको शून्यकों का गुणनफल ज्ञात करना है, तो शून्यकों का गुणनफल क्या होता है, अल्फा इंटू बीटा होता है, और अल्फा इंटू बीटा का फॉर्मूला क्या होता है, सी बटा ए होता है। तो बस यहाँ पे आपको सी का मान रख देना है और यहाँ पे आपको ए का मान रख देना है। तो सी और ए का मान आएगा कहाँ से, तो इस बहुपद से आएगा। जो एक्स स्क्वायर में गुणा करता है वो ए होता है, और जो केवल एक्स में गुणा करेगा वो बी होगा, और जिसमें एक्स नहीं रहेगा वो सी होगा। तो एक्स स्क्वायर में क्या गुणा कर रहा है, दस गुणा कर रहा है, तो ए का मान यहाँ पे दस है और बी का मान यहाँ पे देखिए एक्स में क्या गुणा कर रहा है, कुछ भी नहीं कर रहा है, जहाँ पे कुछ भी नहीं होता है वहाँ पे एक होता है, तो बी का मान एक है और सी का मान यहाँ पे क्या है तीन है। तो बस यहाँ पे आपको रख देना है। यहाँ पे देखिए अल्फा इंटू बीटा बराबर सी का मान कितना है तीन है, तो यहाँ पे लिख देंगे तीन, और ए का मान कितना है दस है, तो यहाँ पे लिख देंगे दस। तो हमारा अल्फा इंटू बीटा कितना निकल गया तीन बटा दस निकल गया। और अल्फा इंटू बीटा क्या होता है, तो ये होता है शून्यकों का गुणनफल, और शून्यकों का गुणनफल कितना निकल गया तीन बटा दस निकल गया। यहाँ पे सी वाला ऑप्शन बिल्कुल ही सही हो जाएगा। आइए देखते हैं अगला प्रश्न नौ नंबर।
नौ नंबर प्रश्न है कि बहुपद एक्स स्क्वायर प्लस पाँच एक्स प्लस आठ के शून्यकों का गुणनफल ज्ञात करें। इस बहुपद का भी आपको शून्यकों का गुणनफल निकालना है। तो शून्यकों का गुणनफल का फॉर्मूला होता है अल्फा इंटू बीटा बराबर सी बटा ए। यहाँ भी आपको सी का मान रख देना है, यहाँ पे ए का मान रख देना है। तो जो एक्स स्क्वायर में गुणा करता है वो ए होता है, जो केवल एक्स में गुणा करता है वो बी होता है, और जिसमें एक्स नहीं होता है वो सी होता है। तो यहाँ पे देखिए एक्स स्क्वायर में क्या गुणा कर रहा है, कुछ भी नहीं कर रहा है। जहाँ पे कुछ भी नहीं होता है वहाँ पे एक होता है, तो यहाँ पे लिख देंगे एक। और यहाँ पे बी का मान कितना है, पाँच है, और सी का मान कितना है, आठ है। बस यहाँ पे रख देना है अल्फा इंटू बीटा बराबर सी का मान कितना है, यहाँ पे आठ है और ए का मान एक है। यहाँ पे देखिए अल्फा इंटू बीटा बराबर क्या हो जाएगा, आठ बटा एक का अर्थ होगा आठ, यानी शून्यकों का गुणनफल निकल गया आठ। तो यहाँ पे ए वाला ऑप्शन बिल्कुल ही सही हो जाएगा। आइए देखते हैं अगला प्रश्न दस नंबर। दस नंबर प्रश्न है कि बहुपद x माइनस दो का शून्यक निकाले। काफी महत्वपूर्ण प्रश्न है। यहाँ पे आपको x माइनस दो का आपको शून्यक निकालना है। तो जब भी आपसे बोले शून्यक निकालने के लिए तो बराबर के उधर आपको जीरो लिखना है और यहाँ से आपको x का मान निकाल देना है। X का जो मान आएगा वही आपका शून्यक हो जाएगा। तो इधर माइनस दो है तो माइनस दो को हम बराबर के उधर भेज देंगे तो प्लस दो हो जाएगा। तो x बराबर कितना निकल गया, दो निकल गया। X का मान कितना निकल गया, दो निकल गया, और दो हमारा क्या हो जाएगा, शून्यक हो जाएगा। तो यहाँ पे ए वाला ऑप्शन बिल्कुल ही सही हो जाएगा। आइए देखते हैं अगला प्रश्न है ग्यारह नंबर। ग्यारह नंबर प्रश्न है कि द्विघात बहुपद एक्स स्क्वायर माइनस तीन का शून्यक निकाले। ये भी काफी महत्वपूर्ण प्रश्न है। यहाँ पे एक द्विघात बहुपद दिया हुआ है एक्स स्क्वायर माइनस तीन, इसका भी शून्यक निकालना है तो बराबर के उधर जीरो लिखेंगे। अब यहाँ से आपको x का मान निकालना है तो सबसे पहले माइनस तीन को बराबर के उधर भेजना पड़ेगा, तो एक्स स्क्वायर बराबर इधर क्या हो जाएगा, प्लस तीन हो जाएगा। अब यहाँ पे आपको x का मान निकालना है, लेकिन यहाँ पे एक्स स्क्वायर है तो स्क्वायर को बराबर के उधर भेजेंगे तो ये क्या हो जाएगा, यहाँ पे रूट तीन हो जाएगा। और जो रूट में संख्या होती है ये प्लस माइनस दोनों में होती है, तो यहाँ पे x का दो मान निकलेगा, एक प्लस में रूट तीन निकलेगा, एक माइनस में रूट तीन निकलेगा। तो हमारा शून्यक यहाँ पे क्या हो जाएगा, सी वाला ऑप्शन बिल्कुल ही सही हो जाएगा। आइए देखते हैं अगला प्रश्न बारह नंबर। बारह नंबर प्रश्न है कि यदि अल्फा और बीटा बहुपद तीन एक्स स्क्वायर माइनस चार एक्स प्लस पाँच के मूल हो तो एक बटा अल्फा प्लस एक बटा बीटा का मान निकाले। काफ़ी महत्वपूर्ण प्रश्न है ये आपके बोर्ड परीक्षा के लिए। यहाँ पे आपको एक बटा अल्फा प्लस एक बटा बीटा का मान निकालना है। तो इसका मान कैसे निकलेगा, तो इसका एक फॉर्मूला होता है एक बटा अल्फा प्लस एक बटा बीटा बराबर माइनस बी बटा सी होता है। तो बस यहाँ पे आपको बी का मान रख देना है और यहाँ पे आपको सी का मान रख देना है। तो बी और सी का मान आएगा कहाँ से, तो यहाँ पे देखिए जो एक्स स्क्वायर में गुणा करता है वो ए होता है और जो केवल एक्स में गुणा करता है वो बी होता है और जिसमें एक्स नहीं रहता है वो सी होता है। तो यहाँ पे देखिए एक्स स्क्वायर में क्या गुणा कर रहा है, तीन गुणा कर रहा है, तो ए का मान कितना है, तीन है और यहाँ पे देखिए बी का मान कितना है, यहाँ पे देख सकते हैं माइनस चार है और सी का मान कितना है, यहाँ पे पाँच है। तो बस यहाँ पे आपको रख देना है एक बटा अल्फा प्लस एक बटा बीटा बराबर माइनस है तो माइनस और बी का मान कितना है माइनस चार है तो यहाँ पे लिख देंगे माइनस चार और यहाँ पे सी का मान कितना है पाँच है तो यहाँ पे लिख देंगे पाँच। तो अब यहाँ पे देखिए एक बटा अल्फा प्लस एक बटा बीटा बराबर यहाँ पे देखिए माइनस माइनस क्या हो जाएगा, ये प्लस चार बटा पाँच हो जाएगा। तो हमारा एक बटा अल्फा प्लस एक बटा बीटा का मान कितना निकल गया, चार बटा पाँच निकल गया। तो यहाँ पे बी वाला ऑप्शन बिल्कुल ही सही हो जाएगा। आइए देखते हैं अगला प्रश्न तेरह नंबर। तेरह नंबर प्रश्न है कि यदि बहुपद दो एक्स स्क्वायर माइनस नौ एक्स प्लस बी में बी का मान ज्ञात करें, यदि शून्यकों का गुणनफल आठ है। काफ़ी महत्वपूर्ण प्रश्न है ये आपके बोर्ड परीक्षा के लिए। यहाँ पे एक बहुपद दिया हुआ है और बोल रहा है कि इस बी का मान ज्ञात करना है आपको, और यहाँ पे शून्यकों का गुणनफल कितना दिया हुआ है, आठ दिया हुआ है। तो शून्यकों का गुणनफल क्या होता है, अल्फा इंटू बीटा बराबर यहाँ पे आठ दिया हुआ है। अब यहाँ पे देखिए अल्फा इंटू बीटा का फॉर्मूला क्या होता है, तो सी बट्टा ए होता है और बराबर यहाँ पे आठ। बस यहाँ पे आपको सी का मान रख देना है और यहाँ पे आपको ए का मान रख देना है। तो जो एक्स स्क्वायर में गुणा करता है वो ए होता है और जो केवल एक्स में गुणा करता है वो बी होता है। और यहाँ पे देखिए जिसमें एक्स नहीं रहता है वो सी होता है, तो सी का मान कितना है, बी है, तो यहाँ पे लिख देंगे बी। और ए का मान कितना है, दो है, तो यहाँ पे लिख देंगे दो। और यहाँ पे आठ है तो लिख देंगे आठ, और इसके नीचे कुछ भी नहीं है तो यहाँ पे लिख देंगे एक। अब आपको क्या करना है, यहाँ पे तिरछा तिरछी गुणा करना है, तो बी में एक से गुणा करेंगे तो ये बी हो जाएगा। और यहाँ पे देखिए आठ दूनी कितना हो जाएगा, सोलह हो जाएगा। तो बी का मान कितना निकल गया, सोलह निकल गया। यहाँ पे सी वाला ऑप्शन बिल्कुल ही सही हो जाएगा। आइए देखते हैं अगला प्रश्न चौदह नंबर। चौदह नंबर प्रश्न है कि द्विघात बहुपद x into two x minus पाँच माइनस तीन के शून्यकों का योग ज्ञात करें। काफी महत्वपूर्ण प्रश्न है। यहाँ पे एक द्विघात बहुपद दिया हुआ है x into two x minus पाँच और यहाँ पे माइनस तीन, और यहाँ पे आपको शून्यकों का योग निकालना है। सबसे पहले यहाँ पे देखिए लिखा हुआ है द्विघात बहुपद और यहाँ पे द्विघात बहुपद की तरह लग नहीं रहा है, तो सबसे पहले इसको द्विघात बहुपद बनाएंगे। तो यहाँ पे देखिए x कॉमन ले लिया है इन दोनों से, तो यहाँ पे देखिए फिर वापस हम क्या करेंगे, गुणा करा देंगे। तो x में दो एक्स से गुणा कराएंगे तो ये हो जाएगा दो एक्स स्क्वायर, और यहाँ पे प्लस है और यहाँ पे माइनस है तो माइनस एक्स में पाँच से गुणा करेंगे तो ये हो जाएगा पाँच एक्स, और यहाँ पे माइनस तीन है तो माइनस तीन। अब यहाँ पे देखिए ये द्विघात बहुपद बन गया है। अब यहाँ पे आपको शून्यकों का योग निकालना है, तो शून्यकों का योग का फॉर्मूला क्या होता है, अल्फा प्लस बीटा बराबर माइनस बी बटा ए। तो बस यहाँ पे आपको बी और ए का मान रखना है। तो जो एक्स स्क्वायर में गुणा करता है वो ए होता है, और जो एक्स में गुणा करता है वो बी होता है, और जिसमें एक्स नहीं रहता है वो सी होता है। तो यहाँ पे देखिए अल्फा प्लस बीटा बराबर माइनस है तो माइनस, और बी का मान कितना है यहाँ पे देख सकते हैं माइनस पाँच है, तो यहाँ पे लिख देंगे माइनस पाँच, और ए का मान कितना है दो है, तो यहाँ पे लिख देंगे दो। तो अब देखिए यहाँ पे अल्फा प्लस बीटा बराबर, अब यहाँ पे माइनस माइनस क्या हो जाएगा, प्लस पाँच बट्टा दो हो जाएगा। तो अल्फा प्लस बीटा कितना निकल गया, पाँच बट्टा दो निकल गया। तो यहाँ पे बी वाला ऑप्शन बिल्कुल ही सही हो जाएगा। आइए देखते हैं अगला प्रश्न पंद्रह नंबर। पंद्रह नंबर प्रश्न है कि बहुपद दो plus x into x minus एक के शून्यकों का गुणनफल ज्ञात करें। काफी महत्वपूर्ण प्रश्न है। यहाँ पे देखिए दो plus x into x minus एक दिया हुआ है और बोल रहा है कि शून्यकों का गुणनफल यानी अल्फा इंटू बीटा निकालिए। तो कैसे निकलेगा, तो सबसे पहले यहाँ पे देखिए x को कॉमन ले लिया गया है, तो दोनों में सबसे पहले हम क्या कर देंगे, गुणा करा देंगे। तो दो प्लस x में x से गुणा होगा तो एक्स स्क्वायर, और यहाँ पे प्लस है और यहाँ पे माइनस है तो क्या हो जाएगा, प्लस माइनस माइनस, और x में x से गुणा करेंगे तो क्या हो जाएगा, x हो जाएगा। अब यहाँ पे आपको शून्यकों का गुणनफल निकालना है, तो शून्यकों का गुणनफल का फॉर्मूला क्या होता है, c बट्टा ए होता है। तो बस यहाँ पे आपको c का मान रखना है, यहाँ पे a का मान रखना है। तो जो एक्स स्क्वायर में गुणा करता है वो a होता है और जो केवल x में गुणा करता है वो b होता है, और जिसमें x नहीं रहता है वो c होता है। तो यहाँ पे a का मान कितना है, तो यहाँ पे कुछ भी नहीं गुणा कर रहा है, जहाँ पे कुछ भी नहीं होता है वहाँ पे एक होता है। अब यहाँ पे देखिए b का मान कितना है, तो यहाँ भी कुछ भी नहीं गुणा कर रहा है, जहाँ पे कुछ भी नहीं होता है वहाँ पे एक होता है, लेकिन इसके आगे माइनस है तो यहाँ पे b का मान माइनस एक हो जाएगा और c का मान कितना है, दो है, तो यहाँ पे लिख देंगे दो। तो यहाँ पे देखिए अल्फा इंटू बीटा बराबर c का मान कितना है, दो है, तो यहाँ पे लिख देंगे दो, और a का मान कितना है यहाँ पे एक है, तो यहाँ पे लिख देंगे एक। अब यहाँ पे देखिए अल्फा इंटू बीटा बराबर क्या हो गया यहाँ पे, तो यहाँ पे देखिए दो बट्टा एक का अर्थ क्या होता है, दो होता है, तो यहाँ पे बी वाला ऑप्शन बिल्कुल ही सही हो जाएगा। आइए देखते हैं अगला प्रश्न सोलह नंबर। सोलह नंबर प्रश्न है कि यदि अल्फा बीटा बहुपद एक्स स्क्वायर माइनस चार एक्स प्लस तीन के मूल हो तो तीन अल्फा प्लस तीन बीटा का मान ज्ञात करें। काफी महत्वपूर्ण प्रश्न है ये आपके बोर्ड परीक्षा के लिए। यहाँ पे आपको तीन अल्फा प्लस तीन बीटा का मान निकालना है, तो तीन अल्फा प्लस तीन बीटा का मान कैसे निकलेगा, तो इसका तो फॉर्मूला भी नहीं होता है, लेकिन यहाँ पे देख सकते हैं तीन दोनों में उभयनिष्ठ है, कॉमन है, तो इसे बाहर निकाल देंगे। तो यहाँ से तीन बाहर निकल जाएगा तो अल्फा बचेगा, और यहाँ पे प्लस है तो प्लस, और यहाँ से भी तीन बाहर निकल गया तो यहाँ पे बीटा बचेगा। तो अब यहाँ पे देखिए ब्रैकेट के अंदर यहाँ पे फॉर्मूला बन गया अल्फा प्लस बीटा, और अल्फा प्लस बीटा का फॉर्मूला क्या होता है, तो माइनस बी बट्टा ए होता है। तो बस यहाँ पे आपको बी का मान रख देना है, यहाँ पे ए का मान रख देना है। तो यहाँ पे देखिए जो एक्स स्क्वायर में गुणा करता है वो ए होता है, जो एक्स में गुणा करता है वो बी होता है, और जिसमें एक्स नहीं होता है वो सी होता है। तो ए का मान कितना है, यहाँ पे कुछ भी नहीं है तो यहाँ पे एक हो जाएगा, और बी का मान कितना है माइनस चार है, और सी का मान कितना है तीन है। तो यहाँ पे देखिए तीन इंटू, और यहाँ पे देखिए माइनस है और बी का भी मान क्या है माइनस में है, तो माइनस माइनस क्या हो जाएगा प्लस चार हो जाएगा, और ए का मान कितना है एक है, तो यहाँ पे लिख देंगे एक।
अब यहाँ पे देखिए तीन इंटू, अब यहाँ पे देखिए चार बट्टा एक का अर्थ क्या हुआ, चार ही हुआ। अब यहाँ पे देखिए तीन ब्रैकेट टूटेगा तो गुणा का चिन्ह आएगा और यहाँ पे चार हो जाएगा, तीन चौका कितना हो जाएगा, बारह हो जाएगा, यानी तीन अल्फा प्लस तीन बीटा का मान कितना निकल गया, बारह निकल गया। तो यहाँ पे ए वाला ऑप्शन बिल्कुल ही सही हो जाएगा। आइए देखते हैं अगला प्रश्न सत्रह नंबर। सत्रह नंबर प्रश्न है कि एक द्विघात बहुपद ज्ञात करें जिसके शून्यकों का योग तीन तथा शून्यकों का गुणनफल दस है। काफी महत्वपूर्ण प्रश्न है। यहाँ पे शून्यकों का योग यानी अल्फा प्लस बीटा कितना दिया हुआ है, तीन दिया हुआ है, और यहाँ पे शून्यकों का गुणनफल यानी अल्फा इंटू बीटा कितना दिया हुआ है, माइनस दस दिया हुआ है। तो यहाँ पे आपको एक द्विघात बहुपद निकालना है। तो द्विघात बहुपद निकालने का फॉर्मूला क्या होता है, तो x square minus x bracket में अल्फा प्लस बीटा और यहाँ पे प्लस अल्फा इंटू बीटा होता है। ये आपको फॉर्मूला याद रखना है, अगर आपको याद नहीं है तो। यहाँ पे देखिए एक्स स्क्वायर है तो एक्स स्क्वायर, यहाँ पे माइनस है तो माइनस, एक्स है तो एक्स। अब यहाँ पे देखिए अल्फा प्लस बीटा कितना दिया हुआ है, तो अल्फा प्लस बीटा तीन दिया हुआ है, तो यहाँ पे लिख देंगे तीन, और यहाँ पे प्लस है तो प्लस, और अल्फा इंटू बीटा कितना दिया हुआ है, माइनस दस दिया हुआ है, तो यहाँ पे लिख देंगे माइनस दस। यहाँ पे एक्स स्क्वायर है तो एक्स स्क्वायर। अब यहाँ पे देखिए तीन में एक्स से गुणा हो जाएगा तो यहाँ पे माइनस तीन एक्स हो जाएगा, और यहाँ पे देखिए प्लस और माइनस क्या हो जाएगा, माइनस यहाँ पे दस हो जाएगा। तो हमारा जो द्विघात बहुपद निकलेगा एक्स स्क्वायर माइनस तीन एक्स माइनस दस निकलेगा। तो यहाँ पे ये कौन सा ऑप्शन है, तो डी वाला ऑप्शन है, तो यहाँ पे डी वाला ऑप्शन बिल्कुल ही सही हो जाएगा। आइए देखते हैं अगला प्रश्न अठारह नंबर। अठारह नंबर प्रश्न है कि यदि सौ वाई बराबर पच्चीस हो तो दस माइनस वाई ज्ञात करें। काफी महत्वपूर्ण प्रश्न है। यहाँ पे सौ वाई बराबर पच्चीस दिया हुआ है तो यहाँ पे दस माइनस वाई निकालना है। तो दस माइनस वाई कैसे निकलेगा, तो यहाँ पे आपको वाई का मान रखना पड़ेगा, और वाई का मान कहाँ से आएगा, तो यहाँ से निकालना पड़ेगा। सौ इधर गुणा कर रहा है तो बराबर के उधर जाके क्या करेगा, भाग करेगा, यानी y बराबर क्या हो जाएगा, पच्चीस बटा सौ हो जाएगा। अब इसे कटा दीजिए, पच्चीस से कम पच्चीस और पच्चीस चौका सौ हो जाएगा, यानी y बराबर कितना निकल गया, एक बटा चार निकल गया। तो y के जगह पे आपको बस एक बटा चार लिखना है, तो यहाँ पे लिख देते हैं एक बटा चार, और ये बट्टा का घटाव हो गया तो यहाँ पे एक चार का लघुत्तम चार, ये चार बार में कटेगा तो दस चौका चालीस माइनस चार से चार एक बार में कटेगा तो एक में एक से गुणा होगा तो एक, यहाँ पे देखिए चालीस में से एक घटाएंगे तो उनतालीस बट्टा कितना हो जाएगा, चार हो जाएगा। तो यहाँ पे बी वाला ऑप्शन बिल्कुल ही सही हो जाएगा। आइए देखते हैं अंतिम प्रश्न उन्नीस नंबर। उन्नीस नंबर प्रश्न है कि पाँच एक्स स्क्वायर माइनस नौ एक्स प्लस पाँच में एक्स स्क्वायर का गुणांक ज्ञात करें। काफी महत्वपूर्ण प्रश्न है।
यहाँ पे देखिए पाँच एक्स स्क्वायर माइनस नौ एक्स प्लस पाँच में आपको एक्स स्क्वायर का गुणांक यानी जो एक्स स्क्वायर में गुणा कर रहा है वो आपको निकालना है। तो एक्स स्क्वायर में क्या गुणा कर रहा है, पाँच गुणा कर रहा है, तो इसमें एक्स स्क्वायर का गुणांक क्या हो जाएगा, पाँच हो जाएगा। यहाँ पे ए वाला ऑप्शन बिल्कुल ही सही हो जाएगा। अगर इसी में पूछता कि एक्स का गुणांक क्या होगा, तो एक्स में क्या गुणा कर रहा है, माइनस नौ गुणा कर रहा है, तो एक्स का मान कितना हो जाता है यहाँ पे, यहाँ पे माइनस नौ हो जाता। तो उम्मीद करते हैं ये सभी प्रश्न आपको काफ़ी अच्छी तरीके से समझ में आ गया होगा। अब हम यहाँ पे बताएंगे कि आप लोग ऑनलाइन टेस्ट कैसे दे सकते हैं। तो सभी के फ़ोन में होता है क्रोम और गूगल, तो दोनों में से किसी एक को आपको ओपन कर लेना है। जैसे ही यहाँ पे आपका क्रोम ओपन हो जाएगा तो यहाँ पे देखिए एक सर्च बॉक्स दिखेगा, इसमें आपको लिखना है ask class. तो हम यहाँ पे लिख देते हैं A S K C L A double S. यहाँ पे ask class लिख के सर्च कर देंगे। जैसे ही सर्च करेंगे यहाँ पे देखिए लिखा हुआ आ जाएगा ask class, बस इस पे आपको क्लिक करना है। और जैसे ही आप लोग क्लिक कीजिएगा आप हमारे ऑफिशियल वेबसाइट पे आ जाइएगा। तो यहाँ से आप लोग टेस्ट लगा सकते हैं। तो टेस्ट पे हम क्लिक करेंगे और जैसे ही टेस्ट पे क्लिक करेंगे यहाँ पर देखिए लिखा हुआ है क्लास दस के लिए टेस्ट, सबसे ऊपर वाला आपको टेस्ट लगाना है, क्लिक कीजिएगा तो यहाँ पे टेस्ट हमारा ओपन हो जाएगा। और जैसे ही यहाँ पे हम थोड़ा सा वेट कर लेते हैं, टेस्ट ओपन हो रहा है, थोड़ा सा टाइम लगता है, तो यहाँ पे देखिए ओपन हो गया। अब आपको थोड़ा सा नीचे आना है, यहाँ पे देखिए स्टार्ट लिखा हुआ है, तो इस, इस स्टार्ट बटन पे आपको क्लिक करना है। और यहाँ पे आपसे नाम पूछेगा तो यहाँ पे जो आपका नाम है वो लिख दीजिए। यहाँ पे हम अपना नाम लिख देते हैं। उसके बाद नेक्स्ट करेंगे तो यहाँ पे देखिए बीस क्वेश्चन है और बीस में से यहाँ पे देखिए प्रत्येक क्वेश्चन का एक ऑप्शन होता है तो वही सही रहता है। अगर उस पर टिक कीजिएगा तो ग्रीन होगा, अगर गलत पे टिक कीजिएगा तो रेड होगा। तो यहाँ पे देखिए जब किसी तार में विद्युत धारा प्रवाहित होता है तो गतिशील कण क्या होता है, तो इलेक्ट्रॉन होता है। तो इस पे करेंगे तो यहाँ पे देखिए ग्रीन हो गया, अगर गलत करते तो यहाँ पे रेड हो जाता। उसके बाद यहाँ पे नेक्स्ट करेंगे, अगला क्वेश्चन आएगा कि बैटरी से किस प्रकार की धारा प्रवाहित होती है, तो दिष्ट धारा प्रवाहित होती है। लेकिन जब हम एसी मारेंगे तो यहाँ पे देखिए गलत हो जाएगा और जो सही होगा वो आपको बताएगा। तो ऐसे आपको टेस्ट देना है। और उसके बाद यहाँ पे देखिए आपको थोड़ा सा यहाँ पे पीडीएफ अगर आपको डाउनलोड करना है तो यहाँ पे डाउनलोड पीडीएफ लिखा हुआ है, तो इस पर आपको क्लिक करना है। और जैसे ही क्लिक कीजिएगा बहुत सारा पीडीएफ यहाँ पे ओपन हो जाएगा। यहाँ से देख सकते हैं बहुत सारा पीडीएफ है, यहाँ से आप लोग डाउनलोड कर सकते हैं। और अगर आपको क्वेश्चन बैंक पढ़ना है दसवां का तो यहाँ से क्वेश्चन बैंक पढ़ सकते हैं। अगर दसवां का ऑब्जेक्टिव सब्जेक्टिव पढ़ना है तो यहाँ से पढ़ सकते हैं। उम्मीद करते हैं वीडियो आपको काफ़ी अच्छा लगा होगा। Thank you for watching, मिलते हैं अगले वीडियो में, तब तक अपना ध्यान रखिए, मन लगा के पढ़ाई कीजिए। Take care and bye.